आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी MATHS, केमिस्ट्री, फिजिक्स और बायोलॉजी डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
हेलो दोस्तों, आज का प्रश्न है, सीताराम ने छत्तीसगढ़ विकास बैंक में 3 जुलाई 2007 को बचत खाते में 800 रुपये जमा कर पासबुक खोला। 18 जुलाई 2007 को 200 रुपये जमा किया और चेक द्वारा 2 अगस्त को 300 रुपये निकाल लिया। उनके द्वारा 2 सितंबर 2007 को 400 रुपये जमा किया तथा 3 अक्टूबर 2007 को 300 रुपये स्वयं आहरण किया। उक्त विवरण के आधार पर पासबुक की प्रविष्टियाँ लिखिए तथा 31 अक्टूबर 2007 की स्थिति में 5% की दर से ब्याज की गणना कीजिए, है ना। तो देखिए यहाँ अपने पास सबसे पहले उसने यहाँ चलिए अपने पास लिख देते हैं कि 3 जुलाई को उसने क्या किया, तो 3 जुलाई 2007 है ना। तो चलिए अपने पास यहाँ हम लिख देते हैं कि यहाँ अपने पास हम लिख रहे हैं तारीख और यहाँ अपने पास चलिए जो लेन देन है वो लिख लेते हैं। तो चलिए यहाँ लिख देते हैं कि जो उसने लेन देन किया और यहाँ अपने पास हम जो खाते में शेष राशि है वो लिख देते हैं ना। तो यहाँ अपने पास हम लिख देंगे खाते में राशि है ना। तो चलिए यहाँ लिख देते हैं कि यहाँ अपने पास राशि, तो दो यहाँ 3 जुलाई 2007 को उसने अपने पास खाता खोला और उसने अपने पास 800 रुपये जमा करवाए, 800 रुपये जमा, तो राशि अपने पास खाते में कितनी हो जाएगी, 800 रुपये हो जाएगी। अब देखिए अगली जो तारीख है वो अपने पास इसने 18 जुलाई 2007 दे रखा है, तो यहाँ अपने पास 18 जुलाई 2007 जो है वो तारीख दे रखी है। और यहाँ अपने पास इसने क्या किया, यहाँ अपने पास इसने 200 रुपये जमा करवाए। तो देखिए देखिए पाँच परसेंट की दर से अपने पास ब्याज मिलेगा इसको, तो 800 रुपये पर देखिए कितने दिन का मिलेगा, तो 18 माइनस तीन ना, तो देखिए 18 माइनस तीन पंद्रह दिनों का उसको ब्याज मिलेगा। तो देखिए यहाँ अपने पास हम बात करते हैं, तो चलिए नीचे बात कर लेते हैं, यहाँ तो प्रविष्टियाँ लिख देंगे। यहाँ अपने पास हम बात करें साधारण ब्याज की, तो देखिए हम जानते हैं दोस्तों कि साधारण ब्याज जो है वो अपने पास बराबर होता है, इसका सूत्र होता है अपने पास मूलधन गुणा दर गुणा समय बटा सौ। तो ये अपने पास साधारण ब्याज का सूत्र होता है। तो यहाँ अपने पास पहले के लिए हम बात करें तो देखिए समय निकालना अपने पास इंपॉर्टेंट है, दर तो अपने पास दे रखी है, मूलधन भी दे रखा है। तो समय अपने पास क्या हो जाएगा, तो यहाँ अपने पास समय जो है वो पंद्रह दिन दे रखा है ना, पंद्रह दिन दे रखा है, तीन जुलाई से अट्ठारह जुलाई पंद्रह दिन हो गया। तो यहाँ अपने पास देखिए पंद्रह दिन को यदि अपने पास हम साल में बदलेंगे तो क्या हो जाएगा, ये अपने पास पंद्रह बटे तीन सौ दिनों के बराबर आ जाएगा ना, साल में तीन सौ पैंसठ दिन होते हैं। तो यहाँ अपने पास पंद्रह दिनों में आ, साल साल में आएगा ना, ये अपने पास वर्ष में आएगा। तो पंद्रह बटे तीन सौ पैंसठ वर्ष के बराबर आ जाएगा। यहाँ से हम इसको हल भी करना चाहे तो देखिए पंद्रह का भाग जा रहा है इसमें तो कितनी बार जाएगा, तो यहाँ अपने पास पंद्रह गुणा दो तीस, और यहाँ देखिए पंद्रह का नहीं जा रहा, पाँच का देते हैं तो पाँच थी पंद्रह, और यहाँ जाएगा अपने पास पाँच छः तीस, पाँच सात पैंतीस, और एक बचा पाँच थी अपने पास पंद्रह। तो यहाँ अपने पास ये कितना आ गया, ये अपने पास तीन बटा तिहत्तर आ गया। तो देखिए यहाँ अपने पास समय आ चुका है, तो यहाँ अपने पास हम लिख देते हैं मूलधन का मान अपने पास कितना है, तो यहाँ अपने पास आठ सौ रुपये ब्याज लगेगा, तो मूलधन हो जाएगा अपने पास आठ सौ रुपये। समय जो है, सॉरी दर दर अपने पास कितनी है पाँच प्रतिशत, तो यहाँ अपने पास आर का मान हम पाँच रख देंगे, और समय जो है वो अपने पास तीन बटे तिहत्तर ना, तो ये जगह अपने पास तीन बटे तिहत्तर, और यहाँ अपने पास बटे सौ, तो यह जगह अपने पास बटे सौ के बराबर। तो यहाँ दो जीरो से दो जीरो काट सकते हैं, और इसको हम हल करेंगे तो आठ गुना पाँच चालीस, चालीस गुना तीन, यह जाएगा अपने पास एक सौ बीस, तो एक सौ बीस बटा तिहत्तर जो कि अपने पास कितना जाएगा, तो देखिए एक सौ बीस बटे तिहत्तर जो है वो अपने पास लगभग आ जाएगा एक दशमलव छः पाँच रुपये के बराबर। तो यहाँ अपने पास देखिए जो अब राशि हो जाएगी वो कितनी हो जाएगी, आठ सौ ये, दो सौ ये, हज़ार, तो ये आ जाएगा अपने पास एक हज़ार प्लस जो ब्याज लग गया वो अपने पास एक दशमलव छः पाँच है ना, तो ये हो जाएगा अपने पास एक हज़ार एक दशमलव छः पाँच रुपये के बराबर, है ना। अब देखिए यहाँ अपने पास अगली जो तारीख दे रखी है इसने 2 अगस्त को तीन सौ रुपये निकाला ना, तो यहाँ अपने पास हम लिख देंगे कि अगली जो तारीख है वो 2 अगस्त 2007 है, और इस बारिश ने क्या किया, यहाँ अपने पास इसने तीन सौ रुपये निकाल लिए हैं। तो यहाँ अपने पास हमने चलिए इसको ऐसे लिख देते हैं कि तीन सौ रुपये निकाला, तो यहाँ कितना जाएगा, देखिए तीन सौ इसमें से घटा देंगे तो यह जाएगा अपने पास सात सौ एक दशमलव छः पाँच रुपये के बराबर है ना। अब देखिए आगे हम बात करें तो कह रहा है कि उनके देखिए तीन सौ रुपये निकाला दो अगस्त को, तो दो सितंबर दो हज़ार सात को, तो यहाँ अपने पास हम लिख देंगे कि दो सितंबर 2007 को। लेकिन देखिए दोस्तों यहाँ अपने पास जो उपलब्ध बैलेंस है वो अपने पास सात सौ एक दशमलव छः पाँच नहीं होगा, क्योंकि इस पर अपने पास कुछ ना कुछ ब्याज मिल जाएगा इतने दिन। तो देखिए ये राशि निकालेंगे तो यहाँ अपने पास कितने दिन हो गए, तो 18 जुलाई से 2 अगस्त, तो दो दिन तो ये हो गई, और 18 देखिए जुलाई जो है वो अपने पास 31 का महीना होता है, तो यहाँ अपने पास 13 दिन, 13 और दो 15 दिन हो गए, तो यहाँ अपने पास 15 दिन हो गए। तो 15 दिन को अपने पास हम फिर से निकालेंगे ब्याज है ना इस पर, तो यह जाएगा अपने पास, देखिए यहाँ अपने पास हम लिख देंगे कि ब्याज जो है वो अपने पास बराबर होता है मूलधन तो मूलधन अपने पास है इस बार एक हजार एक दशमलव छः पाँच, है ना, गुणा दर अपने पास पाँच और समय देखिए वही पंद्रह दिन के बराबर है, दो दिन अपने पास ये और तेरह दिन वो, तो पंद्रह दिन हो गए। तो यहाँ अपने पास पंद्रह बटे तीन सौ पैंसठ है ना, मतलब कि कितना हो जाएगा तीन बटे तिहत्तर, तो तीन बटे तिहत्तर और यहाँ अपने पास गुणा सौ। तो देखिए इसको हल करेंगे तो कितना जाएगा, ये अपने पास आ जाएगा दो दशमलव जीरो पाँच के बराबर। तो यहाँ देखिए अपने पास ये ब्याज जुड़ जाएगा तो कितना जाएगा, देखिए यहाँ अपने पास इसमें से 300 घटा देंगे तो ये कितना आ रहा था, सात सौ एक दशमलव छः पाँच आ रहा था, और इसमें अपने पास हम दो दशमलव जीरो पाँच और जोड़ देंगे तो दो दशमलव जीरो पाँच जोड़ेंगे तो यहाँ पाँच और पाँच दस, छः और एक सात है ना, तो ये जगह अपने पास दशमलव सात और यहाँ अपने पास सात सौ तीन है ना, तो ये सात सौ तीन दशमलव सात रुपये के बराबर हो गया। अब देखिए यहाँ हम आगे बात करें तो यहाँ 2 सितंबर 2007 को उसने क्या किया, यहाँ दो सौ रुपये जमा करवा रहा ना, यही कह रहा था कि 2 सितंबर 2007 को चार सौ रुपये जमा करवाए। तो यहाँ अपने पास इसने क्या किए, इसने अपने पास चार सौ रुपये जमा किए, है ना, यही कह रहा था कि 2 सितंबर 2007 को चार सौ रुपये जमा किया। तो चलिए अपने पास यहाँ अब उपलब्ध बैलेंस क्या हो जाएगा, तो कितने दिन हो गए, 2 अगस्त से 2 सितंबर अपने पास एक, तो देखिए 2 अगस्त से 2 सितंबर अपने पास इकतीस दिन हो गए। तो यहाँ अपने पास इकतीस या फिर चलिए तीस मान के इसको हल कर देते हैं। तो यहाँ अपने पास इस बार जो मूलधन है वो सात सौ तीन दशमलव सात हो जाएगा, है ना। तो यहाँ अपने पास हम फिर से निकाल लेते हैं नया ब्याज, है ना। तो ब्याज जो है वो अपने पास मूलधन तो सात सौ तीन दशमलव सात गुणा दर अपने पास पाँच गुणा समय जो है वो अपने पास इस बार तीस बटे तीन सौ पैंसठ हो जाएगा, तो तीस बटे तीन सौ पैंसठ और यहाँ अपने पास गुणा सौ। तो इसको हल करेंगे तो ये अपने पास किसके बराबर आ जाएगा, ये अपने पास आ जाएगा लगभग दो दशमलव नौ के बराबर। तो यहाँ अपने पास दो दशमलव नौ अपने पास हम इसमें जोड़ देंगे तो कितना आ जाएगा, देखिए यहाँ अपने पास सात और चार ग्यारह, तो ग्यारह सौ तीन दशमलव सात और इसमें दो दशमलव नौ जोड़ेंगे तो नौ और सात सोलह, तीन और दो पाँच, पाँच और एक छः, और यहाँ अपने पास ये एक सौ दस है ना। तो ये आ जाएगा अपने पास किसके बराबर, ये आ जाएगा ग्यारह सौ छः दशमलव छः रुपये के बराबर। अब देखिए आगे हम बात करें तो आगे अपने पास क्या हो जाएगा, तो यहाँ देखिए अपने पास तीन अक्टूबर 2007 को, है ना, तो यहाँ अपने पास हम लिख देंगे तीन अक्टूबर 2007 को उसने क्या किया, यहाँ अपने पास तीन सौ रुपये स्वयं आहरण किए, है ना, मतलब कि अपने पास तीन सौ रुपये उसने निकलवा लिए। तो यहाँ अपने पास तीन सौ रुपये यहाँ अपने पास उसने क्या किए, निकाल लिए। अब उसके बाद क्या कह रहा था, हाँ तो चलिए यहाँ अपने पास हम राशि भी निकालेंगे और उसके बाद भी अपने पास कुछ कह रहा है क्या, तो इकतीस अक्टूबर 2007 को निकालना है। तो चलिए अपने पास तीन अक्टूबर को निकाले तो दो सितंबर से तीन अक्टूबर वही अपने पास तीस इकतीस दिन हो गए। तो चलिए अपने पास हम निकाल लेते हैं।
तो यह आ जाएगा अपने पास ब्याज बराबर। मूलधन जो है वो अपने पास कितना है? तो यहाँ मूलधन जो है वो अपने पास ग्यारह सौ छः दशमलव छः रुपये इस पर लगेगा इस बार ब्याज। तो ग्यारह सौ छः दशमलव छः समय जो है वो अपने पास लगभग इकतीस दिन हो गए, या फिर चलिए हम तीस तीस मान के हल कर लेते हैं ताकि आसान हो जाए। और दर जो है वो अपने पास पाँच बटे नीचे अपने पास तीन सौ पैंसठ गुणा अपने पास सौ। तो इसको हल करेंगे तो यह जाएगा अपने पास, यह जाएगा अपने पास लगभग चार दशमलव पाँच चार के बराबर, है ना। तो यहाँ अपने पास देखिए इसने निकाले हैं तो यहाँ ग्यारह सौ छः में से तीन सौ घटा देंगे तो कितना जाएगा, यह जाएगा आठ सौ छः दशमलव छः और इतने दिन का ब्याज जो है वो अपने पास चार दशमलव पाँच चार तो यहाँ अपने पास लगभग चार दशमलव पाँच बोल देते इसको। तो यहाँ पाँच और छः ग्यारह, छः और चार दस दस और एक ग्यारह, और यहाँ अपने पास ये आठ सौ ग्यारह दशमलव एक के बराबर हो जाएगा ना। तो आठ सौ ग्यारह दशमलव एक रुपये जो है वो अपने पास यहाँ क्या हो गया, यहाँ अपने पास राशि हो गई। अब अब देखिए यहाँ अपने पास हमें लास्ट इकतीस अक्टूबर को बात करनी है, तो इकतीस अक्टूबर 2007 की हम बात करें तो यहाँ अपने पास देखिए कितना राशि रह जाएगी। तो इसने अपने पास इस दिन कुछ भी नहीं किया, है ना, हमें निकालना था कि इस दिन अपने पास कितनी राशि हो जाएगी, है ना। तो देखिए यहाँ अपने पास कितनी राशि हो जाएगी, तो वही पाँच प्रतिशत के हिसाब से निकालनी है। और इस बार जो अपने पास मूलधन है वो आठ सौ ग्यारह दशमलव एक हो जाएगा। तो यहाँ अपने पास हम निकाल लेते हैं ब्याज, है ना। तो यहाँ अपने पास ब्याज बराबर यह आ जाएगा आठ सौ ग्यारह दशमलव एक गुणा, देखिए कितने दिन हो जाएंगे, तो यहाँ अपने पास तीन और इकतीस है ना, तो ये सत्ताईस दिन हो गए, अट्ठाईस दिन हो गए। तो चलिए अपने पास यहाँ हम अट्ठाईस दिन का निकाल लेते हैं, तो यह जाएगा अपने पास अट्ठाईस गुणा पाँच बटे नीचे अपने पास तीन सौ पैंसठ और गुणा अपने पास सौ। तो इसको हल करेंगे तो कितना आ जाएगा, तो देखिए ये अपने पास लगभग तीन दशमलव एक रुपये के बराबर आ जाएगा। और यहाँ अपने पास ये ब्याज इसमें जोड़ देंगे तो कितना आ जाएगा, यह अब जाएगा अपने पास आठ सौ चौदह दशमलव दो रुपये के बराबर ना। तो यहाँ अपने पास इस दिन जो अपने पास उपलब्ध अपने पास राशि होगी वो आठ सौ चौदह दशमलव दो रुपये होगा। धन्य दोस्तों, उत्तर हो गया।
Class six से ट्वेल्थ से लेके NEET I I T JEE mains और एडवांस के लेवल तक दस मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।